नमस्कार प्यारे बच्चों, आज हम बात करेंगे आपकी worksheet नंबर 65 जो कि क्लास टेंथ के लिए है। और आपको आज 15 दिसंबर 2020 को इस worksheet को करना है। ये जो worksheet आई है, ये रिवीजन worksheet है, यानी कि आप लोगों की रिवीजन चल रही है और इस बार हम इस worksheet में रिवीजन करेंगे आपके civics के चैप्टर Political Parties यानी कि राजनीतिक दलों के बारे में। तो चलिए शुरू करते हैं। ये वन वन मार्क्स के क्वेश्चन से रिलेटेड worksheet है बेटा। आपको मैं पहले भी बता चुकी हूँ, जब भी आप एक मार्क्स के क्वेश्चन का आंसर दे रहे हो तो ये ज़रूरी हो जाता है कि आपका जो आंसर है वो या तो एक शब्द में होना चाहिए या एक से दो लाइन के अंदर ही बस आपका आंसर आ जाना चाहिए। आप एक मार्क्स के क्वेश्चन के आंसर को एक पैराग्राफ या फिर एक पेज पर नहीं लिखेंगे। तो इस worksheet में पहला क्वेश्चन है आपका, भारत में किस स्तर पर चुनाव सामान्यतः बिना राजनीतिक दलों के लड़े जाते हैं? At what level in India elections are fought generally without political parties? यानी कि जितने भी इलेक्शंस होते हैं उन सब में Political Parties जो हैं वो हिस्सा लेती हैं, लेकिन एक ऐसा भी इलेक्शंस है जहाँ पर कोई Political Party नहीं होती है, तो आपको वही बताना है कि वो लेवल कौन सा है। लोकसभा स्तर पर जब इलेक्शंस होते हैं जिसमें से प्राइम मिनिस्टर चूज़ करके आता है, तो आपने देखा है कि कितने दिन पहले से ही चुनाव प्रचार शुरू हो जाता है और ये चुनाव प्रचार जो अलग-अलग विभिन्न प्रकार की जो Political Parties हैं, जो राजनीतिक दल हैं, वो करते हैं। तो लोकसभा लेवल पे भी राजनीतिक दल होते हैं। राज्यसभा जिसमें हम चीफ मिनिस्टर्स या विधानसभा में भी इलेक्शंस में जो राजनीतिक दल हैं वो हिस्सा लेते हैं, तो बचता है हमारा एक पंचायती राज, यानी जो पंचायतों में इलेक्शंस होते हैं, जो लोग स्पेशली गांव से बिलोंग करते हैं, संबंध रखते हैं, उनको पता होगा कि गांव के जो सरपंच या पंच के लिए जो इलेक्शंस होते हैं वहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई राजनीतिक दल हिस्सा नहीं लेता है। तो हमारा आंसर हो जाएगा फर्स्ट, सॉरी फोर्थ, पंचायत स्तर पर एक ऐसा चुनाव है जहाँ पर जो इलेक्शंस हैं वो बिना किसी Political Parties के लड़े जाते हैं। सेकंड क्वेश्चन है हमारा फिल इन द ब्लैंक्स, यानी कि आपको रिक्त स्थानों की पूर्ति करनी है। आपको एक जगह खाली दे दी है और वहाँ पर आपको भरना है कि जो भारतीय जनता पार्टी है, यानी कि जो आ, उसका election symbol, Bharatiya Janata party का इलेक्शन सिंबल, उसका चुनाव चिन्ह क्या है, तो जिससे आपके जो प्राइम मिनिस्टर हैं वो श्री नरेंद्र मोदी जी वो इलेक्शन लड़ कर के हमारे प्रधानमंत्री नियुक्त हुए हैं। तो वो किस पार्टी से संबंध रखते हैं? भारतीय जनता पार्टी से। और भारतीय जनता पार्टी का जो चुनाव चिन्ह है वो है कमल का फूल। Now the third question is रेखांकित शब्दों को सही करके वाक्य को दोबारा लिखिए। Rewrite the sentence after correcting the underline phrase, यानी कि जो फ्रेज अंडरलाइन की गई है उसे आपको ठीक करके और पूरी लाइन को दोबारा से लिखना है। अंडरलाइन है हमारा cycle. Cycle is the election symbol of Nationalist Congress Party, यानी कि राष्ट्रीय राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह साइकिल है। ये आपको करेक्ट करके लिखना है। इसका मतलब है ये स्टेटमेंट गलत है क्योंकि जो साइकिल है वो समाजवादी पार्टी का चुनाव चिन्ह है और राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह घड़ी है। तो आप इस सेंटेंस को करेक्ट करके दोबारा कैसे लिखेंगे? आपको साइकिल की जगह पर घड़ी लिखना है। घड़ी राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी का चुनाव चिन्ह है। ठीक है, इसको आपको करेक्ट करना है। आंसर मैंने आप बता दिया है, आप यहाँ के करेक्ट कर लीजिएगा। The next question is an assertion, यानी आपको एक असर्टेशन, एक असर असर्शन दे रखा है और एक रीज़न दे रखा है, यानी कि एक संकल्पना दे रखी है और दूसरा उसका कारण दे रखा है। आपको इनको पढ़ना है और पढ़ कर के जो नीचे स्टेटमेंट्स दी गई हैं उनको अपना राइट आंसर चूज करना है। तो असर्टेशंस क्या दी गई है, यानी संकल्पना क्या दी है आपको कि विकल्पहीनता लोकतंत्र के लिए खतरा है। Lack of meaningful choice is a threat for democracy. विकल्पहीनता का मतलब क्या है? जहां आपके पास कोई ऑप्शन ही ना हो, कोई आप कोई चूज ही ना कर सकते हो, यानी कि एक ही Political Party है मान लीजिए, तो क्या आपके पास एक अच्छा काम नहीं कर रही है तो आप कोई भी दूसरी पार्टी का चुनाव नहीं कर सकते क्योंकि वहाँ विकल्पहीनता का अभाव है, यानी आपके पास चॉइसेस नहीं हैं, एक ही पार्टी है, आप चाहो या ना चाहो आपको उसे ही वोट देना होगा। तो क्या हम ऐसी सिस्टम को, एक ऐसी प्रणाली को डेमोक्रेसी या लोकतंत्र कहेंगे? बिल्कुल भी नहीं। तो हमारा जो असर्टन दे रखा है, यानी कि जो संकल्पना दे रखी है, वो बिल्कुल सही है कि जो विकल्पहीनता है, एक मीनिंगफुल चॉइस की जो लैक है, यानी कि उसकी जो कमी है, वो हमारी डेमोक्रेसी के लिए बहुत बड़ा थ्रेट है, खतरा है। अब रीज़न क्या दे रखा है? रीज़न दे रखा है कि जो वंशवाद है वो लोकतंत्र में विकल्पहीनता को बढ़ावा देता है, यानी कि dynastic succession promotes the lack of meaningful choices. अब ये डायनेस्टिक सक्सेशन क्या होता है या वंशवाद हम किसे कहते हैं? जैसे एक ही परिवार के जो लोग हैं उन्हीं के पहले दादा पर दादा, फिर माता पिता और उसके बाद से जो बेटे होते हैं वो उस वंश को आगे बढ़ाते हैं। ये परंपरा पहले शासक चयन करने में होती थी। राजा, राजा का बेटा जो राजकुमार होगा वो अगला शासक होगा, उस राजकुमार का जो बेटा होगा वो अगला शासक होगा, तो इसे वंशवाद कहते हैं। जैसे आप समाजवादी पार्टी को देख लीजिए, मुलायम सिंह यादव, उनके बाद उनके बेटे अखिलेश यादव। उसी तरह से कांग्रेस में देख लीजिए, एक ही परिवार है, यानी कि इंदिरा गांधी, फिर राजीव गांधी, फिर सोनिया गांधी और अब राहुल गांधी। तो एक ही परिवार के लोग जो हैं वो लगातार से उसी आ, में कंटिन्यू करते हैं, उसी परंपरा को आगे बढ़ाते हैं, इसे हम वंशवाद कहेंगे। तो लोगों के पास एक ही वंश है, उसके पास कोई ऑप्शन ही नहीं है। तो जो वंशवाद है वो लोकतंत्र में हमारे पास चॉइसेस नहीं छोड़ता है। ये भी बिल्कुल सही है। अब हम अपने ऑप्शंस देख लेते हैं। पहला ऑप्शन है कि दोनों सही हैं और जो कारण है वो संकल्पना की सही व्याख्या करता है, यानी कि जो रीज़न है वो करेक्ट एक्सप्लेनेशन है। तो ए ऑप्शन हमारा बिल्कुल सही है, तो बाकी ऑप्शंस हमें देखने की ज़रूरत ही नहीं है। तो हमारा आंसर हो गया ए कि दोनों सही हैं और जो रीज़न है वो संकल्पना की सही से व्याख्या कर रहा है। The next question is explain the cartoon in your own words. एक कार्टून आपको दिया है और इसको आपको बताना है, इसकी आपको अपने शब्दों में व्याख्या करनी है। व्याख्या मैंने बताई नहीं है, थीम बता दी है आपको कार्टून की। ये जो कार्टून है ये जब अमेरिका के राष्ट्रपति बने थे जॉर्ज डब्ल्यू बुश, तो उनके काल पर बना था। आप देख सकते हो वन पार्टी कंट्री, यहाँ अमेरिका का नाम लिखा हुआ है। और ये सीनेट या ये जैसे हम अपनी संसद को संसद कहते हैं तो वहाँ की संसद को सीनेट कहा जाता है।
तो आपको अपने शब्दों में इसको बताना है। अभी जो हमने रीज़न और संकल्पना पढ़ी थी, ये उसी को कंटिन्यू कर रहा है। आपको लिखना क्या है? आपको लिखना ये है कि यह जो कार्टून है वो जॉर्ज डब्ल्यू बुश के समय में बना था, जो कि एक दलीय प्रणाली या वन पार्टी सिस्टम को दर्शा रहा है और इसके अंदर विकल्पहीनता को दिखाया गया है, यानी कि लैक ऑफ फ्रूटफुल जो चॉइसेस होती हैं वो हमारे पास नहीं है, इसको दिखाया गया है। तो I hope आप इसको एक्सप्लेन कर पाएंगे अपने शब्दों में। मैंने अपने शब्दों में बता दिया है, आप मेरे शब्दों का इस्तेमाल कर सकते हो। Now the next question is, what do you mean by ruling party? यानी शासक दल से आप क्या समझते हो? The ruling party is the political party. ये एक राजनीतिक दल होता है या फिर कोएलिशन, यानी कि दो या दो से ज़्यादा दलों का समूह होता है, holding a majority of elected positions in a parliament. संसद के अंदर बहुमत हासिल करके एक पोजीशन होल्ड करते हैं that administers the affairs of a state, जो कि किसी भी राज्य के संबंधों को, उनके मैटर्स को, उनके अफेयर्स को एडमिनिस्टर करता है। चुनाव में जिस दल को बहुमत प्राप्त होता है और सरकार का गठन करता है, हम उसे शासक दल कहते हैं। जैसे दिल्ली के अंदर सबसे ज़्यादा यानी कि मेजॉरिटी हासिल की आम आदमी पार्टी ने और चीफ मिनिस्टर मिस्टर अरविंद केजरीवाल बन गए, तो it means वो शासक दल है। अगर केंद्र पर देखें, सेंट्रल लेवल पे देखें, तो भारतीय जनता पार्टी ने कोएलिशन किया, यानी कि नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस बनाया और मिस्टर नरेंद्र मोदी जो हैं वो प्राइम मिनिस्टर बन गए। नेक्स्ट क्वेश्चन है बेटा, which party system is not considered good for democracy? एक ऐसी दलीय व्यवस्था का नाम बताइए जो लोकतंत्र के लिए अच्छी नहीं मानी जाती है। तो वो है एक दलीय प्रणाली, यानी कि वन पार्टी सिस्टम जहाँ पर होता है वहाँ डेमोक्रेसी हो ही नहीं सकती। तो वन पार्टी सिस्टम जो है वो लोकतंत्र के लिए अच्छा नहीं माना जाता है।
What do you understand by defection? यानी कि दल बदल से आप क्या समझते हैं? बेसिकली जो डिफेंस डिफेक्शन होता है वो पॉलिटिक्स में it means moving of a person from one party to another for some personal benefit, यानी अपने स्वार्थ के लिए व्यक्ति का एक पार्टी से दूसरी पार्टी में चले जाना दल बदल कहलाता है। It means changing party allegiance from the party on which a person got elected to a different party. इसका मतलब है, एलिजेंस का मतलब होता है निष्ठा, यानी कि जिस पार्टी से वो व्यक्ति चूज हुआ है, इलेक्ट हुआ है, उस पार्टी की निष्ठा से वो किसी दूसरी पार्टी में चले जाना। किसी राजनीतिक दल से चुनाव जीतने के बाद पैसे या मंत्री पद की लालसा में दल बदलने को दल बदल कहा जाता है। मान लीजिए आपने इलेक्शन जब आप लड़ रहे हो, आप भारतीय जनता पार्टी के मेंबर हो, आप भारतीय जनता पार्टी से इलेक्शन लड़ रहे हैं और इलेक्शन लड़ने के बाद आप जीत जाते हैं और भारतीय जनता पार्टी को मेजॉरिटी नहीं मिलती है और इन केस आप आम आदमी पार्टी है जो वहाँ पर जीत जाती है, तो आप जीतने के बाद और आम आदमी पार्टी आपको ऑफ़र करती है एक बेटर पोजीशन, एक बहुत अच्छा पद, जिससे आपको बहुत ज़्यादा पर्सनल लेवल पे फ़ायदा होने वाला है। तब आप ऐसी स्थिति में भारतीय जनता पार्टी यानी कि जिस पार्टी से आप चुने हैं, आप जीते हैं, उस पार्टी को छोड़ करके बाद में जीतने के बाद आप आम आदमी पार्टी में शामिल हो जाते हैं। तो इसको कहेंगे दल बदल लेना। अब हमारे इलेक्शन कमीशन में इसको एक क्रिमिनल ऑफेंस माना जाता है कि यानी आप दल बदल के को रोकने के लिए बहुत सारे स्ट्रिक्ट रूल्स बनाए गए हैं। तो दल बदल आप समझ गए होंगे। नाउ द नेक्स्ट क्वेश्चन है ninth question, which coalition is in power at central level? केंद्रीय सरकार में किस गठबंधन की सरकार है? तो इसे हम इंग्लिश में कहते हैं नेशनल डेमोक्रेटिक अलायंस, यानी कि राजग, यानी राष्ट्रीय जनतांत्रिक गठबंधन, जिससे हमारे जो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी हैं वो हमारे शासक हैं। एंड ये तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, which party is in power in Delhi at present? वर्तमान में दिल्ली में किस शासक दल की सरकार है? तो अरविंद केजरीवाल जी को सब जानते हैं, जो कि आम आदमी पार्टी से हैं। तो अब इस समय पर वर्तमान में आम आदमी पार्टी की दिल्ली में सरकार है और जिसके जो मुख्यमंत्री हैं वो अरविंद केजरीवाल जी हैं और उप मुख्यमंत्री प्लस शिक्षा मंत्री दोनों ही मनीष सिसोदिया हैं। तो ये आपकी आज की worksheet थी। मैं आशा करती हूँ कि आपको बहुत अच्छे से समझ आई होगी।